हेलो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे SPI Card and Payment के बारे में 750 पे IPO प्राइस था उसके उपर ये ट्रेड किया 770 तक एक बटाच होके रेटन आ गया तो अभी भी जिसने लिया होगा IPO में उसके पास हो गया यह शेयर यह हो सकते हैं लॉस्ट में निकाल दिया हो बट आगे की क्या रंडिती होनी चे इस स्टॉक में आये जाता है यह है वन आवर चार्ट जो कि इस उपर ट्रेंड पर नेगेटिव है रेजिस्टेंस से नीचे की और आज गया है मुविंग एवरिज के उपर आया ज़रूर है लेकिन सूपर ट्रेंड पर अभी भी रेजिस्ट कर रहा है तो देखने वाली बात होगी कि 535 के उपर क्लोज देता है या नहीं मंतली चार्ट यह आवली चार्ट में यह है डाउनवर्ड ट्रेंड जो कंटिनिवस चला रहा ह है इसके उपर क्लोजिंग देना ज़रूरी है अपसाइड एक मूव देने के लिए फिलाल के लिए टेक्निकल्स में कोई पॉजिटिव नहीं है यह है मनी कंट्रोल यहां पर अगर आप स्वाट एनलिसिस देखे तो स्ट्रेंथ सीरो है वीक्नेस है ठ्रेट्स है तो यह भी एक नेगेटिव इंडिकेशन है इस स्टॉक प्राइस के लिए यहां पर अगर आप देखे तो रेजिस्टेंस 2532.82 पर है उसके नीचे की क्लोजिंग दी है आज मूविंग एवरेज के सबसे बैरिश टेक्निकल इंडिकेटर्स भी बैरिश है मूविंग एवरेज की बात क के लिए क्योंकि जो भी पेइमेंट अभी किया होगा वह सकता है मॉनोटोरियम में गया हो तीन मेने बाद पेइमेंट आईगी मेरे ही सबसे एक कौर्टर या दो कौर्टर आप वेट कीजिए इस स्टॉक में निवेश करने से पहले क्योंकि अभी बहुत सारा पेइमेंट दिले होगा तो उसके वैसे काफी ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा इस कंपनी के स्टॉक प्राइज में रिसेंटली लिस्ट हुआ है और लिस्ट होते ही डाउनसाइड देखने को मिल रहा है क्योंकि बहुत सारी नेगेटिव इशूस कॉर्णा वाइरस की वज़े से और लॉक्डाउन के वज़े से तो थोड़ा वेट कीजिए अभी SBI कार्ड में नया फ्रेश इंवेस्टमेंट ना करें डाउनसाइड और भी देखने को मिल सकता है 502 का जो लो है वो फिलाल एक सपोर्ट है यहां तक आके रिवर्स होने का एक चांस है बट मोस्ट लाइकली इसके नीचे ट्रेट करना चाहिए SBI कार्ड तो फिलाल के लिए इससे अवाइट करें दूसरे बहुत सारे स्टॉक्स से जिसमें आप निवेश कर सकते हैं वो स्टॉक्स चूज करें और बॉटम बनेगा तो हम पापस इसके ओपर एक वीडियो बनाएंगे और बताएंगे आपको की निवेश करना चाहिए या नहीं फिलाल के लिए SBI कार्ड अवाइट कीजी थैंक्स वो वाचिंग दिस